नमस्कार आप देख रहे हैं इसाफ के आवाज मैं पूर्णम हाजीरू एक नई खबर के साथ भले ही लगडाउन की अवदी करीब आ रही है लेकिन करोना संदिक दो और लगतार मिल रहे करोना मरीजों की संख्याओं को देखते हुए कोलहान के सबसे बड़े सरकारी अस्पिताल MGM में तैयारी सुरू कर दी गई है गौर तरब है कि देख में धीरे धीरे कोरोना संदिक्तों की संख्या बढ़ने लगी है और जहारकन भी इससे अच्छुता नहीं है ऐसे में अब जान्स प्रकिया को और भी तेज करने की तैयारी है इसलेकर अस्पिताल के नए मेटसिन भवन परिजर का प्रयोग इस महामारी से संक्रमित मरीजों के लिए किये जाने का निर्देश मिलते ही अस्पिताल प्रसासन इस नए भवन की साफ सफाई में जुट गया है संभावना जदाई जा रही है कि पहले चरण में इस अस्पिताल में 200 बेट का आईसलेशन वार्ड तयार किया जाएगा हालकि अस्पिताल अधिक्षक की ओर से इस संब्द में कोई अधिकारिक पूस्टी नहीं की गई है फिल्हाल अस्पिताल के नए भवन की साफ सफाई का काम काफी त्री उगती से सुरू किया गया है आपको बता दे कि MGM अस्पिताल स्थित आईसलेशन वार्ड में सुमवार से करोना के 50 संदिक मरीजों को रखने की सुविधा सुरू हो गई है MGM के आईसलेशन वार्ड में पहले केवल 20 संदिक मरीजों की रखने की व्यवस्ता थी उपायुक्त रवी संकर सुकला के निर्देश पर MGM अस्पिताल अधिक्षर डॉक्टर संजे कुमार द्वारा आईसलेशन वार्ड में 30 बेट बढ़ाये गया है त्यारी चल रही है पोसिस की जा रही है कि बेट की संक्या बढ़ाई जाए है कि साफ सफाई की काम चल रही है और जरूरत में साफ से इतना हो सकता है हम लोग कोशिस कर रहे हैं कि इसको बेट को इंपेज किया जाए यह पीछे में न्यू बिर्लिंग है और प्रियाटिस मेडिसिन की उसमें बल रही है अभी के लिए बस इतना है दिन भर की ताचा अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना न भूले